तो दोस्तों, पीएम मोदी का रूस का दौरा ऐतिहासिक रूप से सफल हुआ है। दौरे के दौरान भारत और रूस ने बड़ी बड़ी डील की है और इतिहास कायम किया है, लेकिन रूस ने हमें डील के बहुत सारे ऑफर भी भेजे हैं। लेकिन एक ऑफर ऐसा दिया है जिसके सामने रूस का S U fifty seven strength लड़ाकू विमान व अमेरिका का एफ थर्टी फाइव विमान भी फेल हो जाएगा। ये ऑफर है रूस के नए नवेले S U seventy five strength लड़ाकू विमान का। और मैं क्यों कह रहा हूं कि इसके ऑफर के सामने एफ थर्टी फाइव भी फेल हो जाएगा, क्योंकि इसके पीछे भी एक ठोस कारण है। क्या कारण है जानने से पहले वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दरअसल आपको पता ही होगा कि रूस ने अब से दो साल पहले रूस ने एस यू सेवेंटी फाइव नाम का स्ट्रेंथ लड़ाकू विमान को दुनिया के सामने रिवील किया था। यह एक सिंगल इंजन स्ट्रेंथ लड़ाकू विमान था जैसे कि एफ पैंतीस है, और उसे ही टक्कर देना चाहता था रूस, लेकिन रूस के पास इतने पैसे नहीं थे कि एस यू सेवेंटी फाइव को पूरी तरीके से बनाकर उसे बड़ी मात्रा में तैयार कर सके। इसलिए उन्होंने भारत को भी ऑफर दिया कि आप हमारे इस प्रोग्राम से जुड़ जाएंगे और दोनों देश मिलकर इसे बनाएंगे और फिर दोनों देश अपनी अपनी सेनाओं में भी शामिल करेंगे, दूसरे देशों को बेच करके मोटा मुनाफा भी कमाएंगे। लेकिन उस समय भारत के एम लड़ाकू विमान का काम जोरों पर चल रहा था। ऐसे में भारत ने इस प्रोजेक्ट लिए तैयार नहीं था। लेकिन रूस भारत के लिए अब एक और ऐतिहासिक ऑफर लेकर आया है। दरअसल रूस ने कहा है कि भारतीय नौसेना के मिग उनतीस लड़ाकू विमान धीरे धीरे पुराने पड़ रहे हैं। अब बस कुछ समय के अंदर उन्हें रिटायर करना ही पड़ेगा, नहीं तो उनमें क्रैश होने लगेगा जैसे कि हमारे मिग इक्कीस में होते हैं। लेकिन सवाल यह है कि मिग उनतीस को रिटायर तो कर देंगे, लेकिन उसकी जगह लाएंगे किसको? तो इसी पर हमें रूस ने ऑफर ये दिया है कि मिग उनतीस को रिटायर करेंगे तो उनकी जगह राफेल लड़ाकू विमान लेते हो तो आपकी जो नौसेना है उसको जैसा का तैसा लड़ाकू विमान मिल जाएगा, लेकिन वह अपग्रेड नहीं होगा। मिग इक्कीस को रिटायर करके उसकी जगह एक स्ट्रेंथ लड़ाकू विमान अपनी नौसेना में शामिल कीजिए। बाकी आपको क्या लगता है, भारत को स्टेल्थ लड़ाकू विमान लेना चाहिए या नहीं? अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो को एक लाइक करके अपने मित्रों तक शेयर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके। इसी तरह और भी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।